MovieClimax presenting Yashoda 2022। Guys, आज मैं जिस मूवी की एक्सप्लेनेशन करने जा रही हूँ उसकी कहानी बहुत अच्छी है। अगर आप स्किप करके देखोगे तो शायद आपको समझ में ना आए, इसलिए प्लीज पूरा वीडियो जरूर देखना। मूवी की शुरुआत में हम एक ओलिविया नाम की फॉरेनर मॉडल लड़की को देखते हैं जो पूल में नहा रही होती है। तभी कुछ बदतमीज लड़का आके उसके जूस में ड्रग्स मिला देता है और उस लड़की के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश कर रहा होता है। तभी उस लड़की की नसें बाहर दिखने लगती है और वो वहीं पर मर जाती है। पता चलता है उसकी शरीर में दो ड्रग्स पाया गया है, एक तो जूस में मिला हुआ और दूसरी ड्रग्स के बारे में अभी तक कुछ पता नहीं चला। फिर सीन दूसरी जगह शिफ्ट होता है। हम देखते हैं एक लड़की को जिसका नाम है यशोदा। उसकी बहन के ऑपरेशन की वजह से पैसे चाहिए था, इसलिए वो सरोगेट मदर बनी है, क्योंकि वो बहुत गरीब लड़की है और उनका पेरेंट्स भी मर चुका है, तो अभी वो वही अपनी बहन को पाल रही है। यहाँ डॉक्टर बताती है तुम्हें वहीं जाके रहना पड़ेगा जिनका बच्चा तुम्हारे पेट में है। यशोदा को फिफ्टी परसेंट पैसा पहले ही मिल जाता है जो एक आदमी लेके आया था और उनके साथ कार में यशोदा को लेके गया। लेके जाने से पहले यशोदा को एक बेहोशी की टैबलेट खिला देता है। फिर हम आरुषि नाम की एक फेमस मॉडल को देखते हैं जो अपनी बॉयफ्रेंडशिप से मिलने जाती है और उनकी गाड़ी की एक्सीडेंट हो जाती है। असल में ये फिल्म यहीं से दो हिस्सों में दिखाया जाता है, एक तो शिव और आरुषि का एक्सीडेंट केस और दूसरा यशोदा की सरोगेट मदर बनने की सफर। यहाँ न्यूज में दिखाते हैं कि शिव एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन का बेटा था, शायद इसीलिए उनका मर्डर हुआ है। फिर हम दूसरी जगह देखते हैं यशोदा अभी आलीशान जगह पर पहुंच चुकी थी जहां पर उसको अच्छे कपड़े, अच्छे खाने और देखभाल की कोई कमी नहीं होगी। वहां पर एक लेडी होती है मधु, वो बताती है कि यहाँ पर रखा हुआ सब सामान तुम्हारा है सिवाय तुम्हारे पेट में पल रहा बच्चे की। और ये भी बताती है कि यशोदा की तरह यहाँ पर और भी लड़की है और उनका चेकअप करते हैं गौतम नाम की एक डॉक्टर और देखभाल करने के लिए एक वार्डन है। फिर दूसरे सीन में दिखाते हैं शिव और आरुषि की मौत दम घुटने की वजह से हुआ है, ना कि कार में आग लगने की वजह से और एक्सीडेंट होने की वजह से। यहाँ ऋषि नाम का एक इंस्पेक्टर अपनी सीनियर ऑफिसर से परमिशन लेते हैं कि वो इस केस की छानबीन करेंगे ऑफिसर वासुदेव की मदद से, जो मेंटल फिटनेस कोच है। फिर हम यशोदा को देखते हैं, वार्डन उसे डॉक्टर गौतम के पास चेकअप करने लेके जाती है। फिर जब चेकअप हो जाती है यशोदा खाना खाने जाती है। यहाँ पर वो दूसरे लड़की से मिलती है। एक लड़की होती है तेजू, जो बताती है कि उनकी पेरेंट्स को लड़का चाहिए था जो उन्हें पैसा कमा के दे सके और हर वक्त उसकी बेइज्जती होती थी, इसलिए वो पैसे के लिए सरोगेट मदर बनी है। तेजू को सिगरेट पीने की आदत थी और वो यशोदा को जोन टू में सिगरेट लाने भेजती है, जहां पर उन लोगों का सामान लॉकर में रखा हुआ था। यशोदा जाती है मगर हर जगह पर सीसीटीवी कैमरा होने की वजह से वो पकड़ी जाती है। पर वो डॉक्टर गौतम को बोलती है कि उसे अपनी बहन की फोटो चाहिए इसलिए आई थी, पर वो मना कर देते हैं और रूम में वापस भेज देते हैं। दूसरे सीन में देखते हैं इंस्पेक्टर ऋषि ऑफिसर वासुदेव के साथ एक्सीडेंट में जली कार को छानबीन कर रहे थे और वासुदेव बताते हैं ये मर्डर है, एक्सीडेंट नहीं, और अगर शिव को मारना होता तो उसे अकेले में भी मार सकता था, पर उस मॉडल आरुषि के साथ में ही क्यों एक्सीडेंट करवाया। फिर वो लोग आरुषि की घर जाते हैं छानबीन करने के लिए। वहाँ आरुषि की कंप्यूटर में एक वीडियो मिलती है जिसमें एक लड़का आरुषि को क्राफ्ट क्रीम वाला कॉन्ट्रैक्ट साइन करने से मना कर रहा होता है, क्योंकि उसमें जो इंग्रेडिएंट्स यूज किया गया है उसका क्लियरली डिटेल्स नहीं दे रखा है। फिर वो क्राफ्ट क्रीम के मालिक के पास जाता है जो कि सेंट्रल मिनिस्टर गिरधर का बेटा होता है, यानी कि उनकी प्रोडक्ट को सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी क्लियरेंस दे रखा है और अभी कुछ नहीं हो सकता। फिर हम दूसरे सीन में देखते हैं वार्डन की टैब किसी ने छुपा दिया था और वो परेशान हो रही थी और और टैब को यशोदा ने ही छुपाया था। वो बोलती है कि वार्डन को परेशान करने के लिए छुपाया था, फिर वो चुपके से वापस रख देती है। फिर दूसरे सीन में दिखाते हैं आरुषि की कंप्यूटर में जिस लड़के की वीडियो मिली थी उस लड़के को भी किसी ने मार दिया था, पर उसकी घर से डीप फ्रीजर में उसी क्राफ्ट क्रीम की सैंपल मिलती है। उसे टेस्ट कराने पे पता चलता है उसमें भी सेम ड्रग्स पाया गया है जो ओलिविया की शरीर में पाया गया। ओलिविया वही लड़की है जिसे मूवी की शुरुआत में दिखाया था, यानी कि उस लड़की की मौत और इस क्रीम का कोई कनेक्शन है। फिर हम दूसरे सीन में देखते हैं डॉक्टर गौतम और यशोदा को। ऐसा लग रहा था जैसे कि दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे थे। फिर हम देखते हैं सारी लड़की क्यों आई थी यहाँ पर, ये सब बता रही होती है। काजल नाम की लड़की बताती है कि उसकी जन्म रेड लाइट एरिया में हुआ था, उसकी माँ प्रोस्टिट्यूट है, पर उसकी परवरिश अच्छी हो इसीलिए उसको गांव भेज दिया था। अभी उसने अपनी माँ बाप की चेहरा भी नहीं देखा है, बस उनके दिया हुआ हर मंथ में पैसा और एक रिंग के अलावा, इसलिए वो पैसा लेके उसकी माँ को उस रेड लाइट एरिया से निकालना चाहती है। और एक लड़की होती है जेनी, जिसे आईफोन खरीदना था इसलिए वो आई है, ये सुन के सब हंसते हैं। फिर दूसरे सीन में दिखाते हैं जिस साइंटिस्ट ने उस क्रीम की सैंपल को टेस्ट किया था उसे भी कोई मार देता है। फिर हम देखते हैं कि यशोदा को जो डॉक्टर गौतम के साथ मजाक में फ्लर्ट कर रही थी। फिर हम देखते हैं काजल की लेबर पेन स्टार्ट हो जाती है और उसे जोन टू में लेके जाते हैं, पर मधु मैडम आके बताती है कि उसका बच्चा दो दिन पहले ही पेट में मर चुका था, इसलिए हमने वो बच्चा निकाल के उसे घर भेज दिया। पर यशोदा को ये ठीक नहीं लगता, इसलिए वो सोच में पड़ जाती है। फिर दूसरे सीन में दिखाते हैं इंस्पेक्टर ऋषि और उनके साथी मिनिस्टर के बेटे पर नजर रख रहे थे, तभी उन पर हमला हो जाता है। ऋषि तो बच जाता है पर उनकी एक साथी फायरिंग में मारे जाते हैं और दूसरी जगह उनकी सीनियर ऑफिसर का भी एक्सीडेंट हो जाता है। फिर दूसरे सीन में दिखाते हैं यशोदा काजल के बारे में पता करने के लिए बेहोशी की नाटक करती है। फिर यशोदा को भी उसी रूम में लेके जाते हैं जहाँ पर काजल थी, बट अभी वो वहाँ पर नहीं है, पर काजल की रिंग अभी भी वहीं पर पड़ी हुई थी। फिर यशोदा बाहर आती है और आके देखती है एक रूम जिसमें से धुआं जैसा कुछ निकल रहा था। तभी वहाँ पर डॉक्टर गौतम आ जाते हैं और वो फिर से बेहोशी की नाटक करती है और उसका कार्ड चुरा लेती है। दूसरे सीन में देखते हैं ऋषि और ऑफिसर वासुदेव को बहुत सारी लड़कियों के बारे में पता चलता है जो अलग अलग देश से सिक्स मंथ बाद बाद इंडिया में आती है और तीन दिन रुक के चली जाती है, जैसे कि ओलिविया आई थी। फिर वो लोग एक इटालियन लड़की की पीछा करते हैं, पर उन लोगों को कोई एक जंगल में बंदी बना लेते हैं, यानी कि उनको फंसाया गया था। फिर दूसरे सीन में देखते हैं यशोदा अपनी खिड़की की बाहर एक कबूतर को देखती थी जो इतने दिनों से एक ही पोजीशन में है। यशोदा को डाउट हुआ, इसलिए वो खिड़की को एक चाकू की मदद से खोलती है और देखती है कि ये सब बाहर की कोई सीनरी नहीं बल्कि एक प्रोजेक्टर है। यशोदा घूसा मार के उसे तोड़ देती है। जैसे ही टूटता है सब गायब हो जाता है और अंधेरा छा जाता है। फिर तभी लीला नाम की एक लड़की को लेबर पेन होता है और उसे भी जोन टू में लेके जाते हैं। यशोदा ने डॉक्टर गौतम से कार्ड चुराया था, उसकी मदद से जोन टू में जाके ऑपरेशन थिएटर में जाने की कोशिश करती है, पर तभी वहाँ पर जेनी आ जाती है और ये लड़की सरोगेट मदर नहीं थी, सब लड़कियों के बीच में रह के सब पे नजर रख रही थी, यानी कि ये भी उनके ही साथ मिली हुई थी। फिर यशोदा और जेनी के बीच हाथापाई होता है और यशोदा उसे मार देती है। सीसीटीवी कैमरा में गार्ड ने देख लिया था, फिर वो मधु मैडम को खबर कर देता है और मधु देखती है कि यशोदा वो रूम में घुस चुकी थी। यशोदा देखती है बहुत सारी लाश और लड़कियों की जो सरोगेट मदर बनी थी। वहाँ पर काजल और लीला की भी लाश थी, पर ऐसा लग रहा था जैसे यशोदा किसी और को भी ढूंढ रही है। तभी वहाँ पर गार्ड आ जाते हैं। फिर यशोदा एक दूसरे सीक्रेट रूम में चली जाती है, जहाँ पर बटन दबते ही बहुत सारा ड्रॉअर खुल जाता है और हम यहाँ पर देखते हैं एक बहुत ही खौफनाक नजारा। सब में बच्चे रखे हुए थे जिन्हें जन्म लेने से पहले ही निकाल लिया गया था और प्रिजर्व करके रखा हुआ था। उधर ऋषि और बाकी सबको जहाँ बंदी बना के रखा था वहाँ पर एक सीक्रेट रूम मिलता है, जहाँ पर बहुत सारी टीवी लगी हुई थी जिसमें पूरी दुनिया की खबर आ रही थी। फिर दूसरे सीन में देखते हैं यशोदा को गार्ड ने पकड़ लिया था और जबरदस्ती करने की कोशिश कर रहा था, पर यशोदा लड़ाई करती है और उसे भी मार देती है। फिर यशोदा मधु के रूप में आ जाती है। यहाँ पर उसे पता चलता है डॉक्टर गौतम और मधु दोनों मिले हुए हैं और मधु बताती है वो दोनों कैसे मिले थे। फ्लैश बैक में दिखाते हैं मधु एक मॉडल थी और उसे अपनी खूबसूरती पर बहुत घमंड था।
Let me rephrase it. क्या उनमें से ऐसी कोई तस्वीर?
वो गौतम को भी भाव नहीं देती थी और अपनी बाप की उम्र की मिनिस्टर को शादी कर लेती है पैसों की लालच में। फिर मधु जैसे ही प्रेग्नेंट होती है उसे एक बीमारी हो जाती है जिससे वो साठ साल की बुढ़िया लगने लगती है। फिर डॉक्टर गौतम जो कि बहुत बड़ा साइंटिस्ट है वो मधु को बहुत चाहता था, इसलिए वो अपनी रिसर्च से मधु को पहले जैसा बना देता है। फिर मिनिस्टर डॉक्टर गौतम और मधु मिलके एक प्लानिंग करते हैं मार्केट में क्रीम लॉन्च करने की, जिसका नाम है क्राफ्ट क्रीम, और ये एक एंटी एजिंग क्रीम है। फिर प्रेजेंट में दिखाते हैं मधु फॉरेनर से मीटिंग के लिए जाती है, जहां वो अपनी जवान रखने वाली डोज के बारे में बताती है। ये डोज सिक्स मंथ बाद बाद लेना पड़ता है और ये डोज लेने की 48 आवर्स तक ड्रग्स लेना नहीं चाहिए थी, नहीं तो मौत हो जाती है। और इसी वजह से ओलिविया की मौत हुई थी। और इसका इंग्रेडिएंट्स है अबॉर्टेड फिटस और इसके पीछे मिनिस्टर है, इसलिए गवर्नमेंट से भी अप्रूवल मिल गई थी। ये सब यशोदा देख रही थी और फिर वो वहां से भाग जाती है। दूसरी जगह दिखाते हैं ऋषि और बाकी सबको फंसाया था कमिश्नर बलराम ने, और वो ये सब मिनिस्टर गिरधर के कहने पर कर रहा था। फिर हम देखते हैं कि यशोदा इमरजेंसी गेट से एक टनल से बाहर आ जाती है जहां जंगल होता है, पर गौतम इधर भी आ जाता है और यशोदा को पकड़ के ले के जाता है। और फाइनली मूवी एक हिस्से में आ जाती है। वहाँ ऋषि और वासुदेव के पास से बलराम वीडियो कॉल लगाता है डॉक्टर गौतम को। इसका मतलब सारे खेल का मास्टर प्लान है डॉक्टर गौतम। वहाँ बलराम सबको गोली मार रहा था, तभी यहाँ पर यशोदा गौतम के सर पर गन रख देती है और यहाँ पता चलता है यशोदा की असलियत के बारे में। एक्चुअल में यशोदा एक वेल ट्रेंड पुलिस ऑफिसर है। यशोदा ने वो गन उसी गार्ड के पास से ली थी जिसको उसने मारा था। फिर वासुदेव बताता है यशोदा के बारे में। कहानी फ्लैशबैक में जाती है जहां यशोदा सारे ट्रेनिंग के बाद ज्वाइनिंग के लिए गई थी, पर वहां पर उसके पास से 20 लाख रुपीस मांगते हैं। ये सब यशोदा की बहन सुन लेती है। अपनी बहन को पुलिस ऑफिसर बनाने के लिए पैसा चाहिए था, इसलिए वो सरोगेट मदर बनती है और वहां से चली जाती है। छानबीन करने पर पता चलता है कि इसके पीछे बहुत बड़ी साजिश चल रही है, जिसको सुलझाने के लिए और अपनी बहन को वापस लाने के लिए यशोदा सरोगेट मदर बनी थी। उस दिन लाश के बीच में यशोदा अपनी बहन को ही ढूंढ रही थी। यशोदा ने वार्डन का टैब चुराया था जानकारी पाने के लिए और मिरर में बिंदी लगा के पूरी जगह की मैप बना ली थी। फिर यशोदा की वहां पर बहुत लड़ाई होती है और दूसरे सीन में ऋषि और सारे इंस्पेक्टर बलराम और बाकी सारे गुंडे को मार के निकल जाते हैं और टनल के अंदर से यशोदा के पास आ रहे थे। यहाँ यशोदा गौतम को गोली मारती है और वो सैंपल लेके भाग जाता है। फिर यशोदा सारे प्रेग्नेंट लेडी को वो जगह से निकाल लेती है जो अजीब सी जगह पर बनी हुई थी। मधु हेलीकॉप्टर में भाग रही थी पर यशोदा जाने नहीं देती है। यहाँ मधु बताती है कि वो खूबसूरत दिखने के लिए अपनी पेट में पल रही बच्चे को भी मार दिया था। ये सुन के गुस्से में सारे लड़की मिलके उसे पहाड़ से गिरा देती है। उधर ऋषि ने गौतम को पकड़ लिया था। फिर हम देखते हैं यशोदा को उनकी बहन उन्हें मिल जाती है और उसका बच्चा भी हो जाता है। फिर वो दोनों खुश हो जाती है। उधर मिनिस्टर को भी अरेस्ट कर लेते हैं और मिनिस्टर के साथ जितने पुलिस वाले मिले हुए थे उनको भी अरेस्ट कर लेते हैं। ये रियल इंसिडेंट पर आधारित है। गाइस ये मूवी बहुत अच्छी है, आप चाहो तो देख सकते हो। मैंने अमेज़न प्राइम पे देखा था। अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। Thanks for watching.